जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। इन दिनों bollywood में एक रीमेक को लेकर काफ़ी चर्चा है, जिसको कि अक्षय कुमार करने जा रहे हैं। लेकिन ये कोई पहली रीमेक नहीं है। अगर हम बात करें जितेंद्र की, तो उन्होंने अपने करियर में करीब 50 से ज़्यादा रीमेक करी थी और आज की डेट में भी जो मूवीज़ bollywood में बनती हैं उसका करीब 30 से 40% तो रीमेक का ही होता है और जो मूवीज़ हिट होती हैं उनमें तो 70% से भी ज़्यादा मूवीज़ वही होती हैं जो रीमेक होती हैं और वही हिट होती हैं। तो ऐसे में अब यहाँ पर धड़े बन चुके हैं कि भाई रीमेक को सपोर्ट किया जाए या नहीं सपोर्ट किया जाए। जाहिर सी बात है, कोई कंटेंट जो ओरिजिनल होता है उसको उसके ओरिजिनल फॉर्म में ही देखा जाना सही रहता है। लेकिन कई लोगों को आसानी से पैसा पीटने का एक बड़ा रास्ता ये मिल गया है कि अब वो सिंपली मूवी बना देते हैं एक बनी बनाई मूवी के ऊपर। उनको पता होता है कि इसका रिएक्शन लोगों को क्या निकल के आएगा और साथ ही साथ उनको यही पता होता है कि कहाँ कहाँ इंप्रूवमेंट किया जा सकता है। अब इसी रीमेक के ऊपर abhishek bachchan का बयान सामने आया जो कि यहाँ पर, अ, रीमेक को सपोर्ट करते हुए नजर आ रहे हैं और उसी के साथ उन्होंने अपनी बात भी रखी है। साउथ की फिल्म पुष्पा और RRR के बाद इन दिनों सुपरस्टार यश की film KGF 2 box office पर लगातार रिकॉर्ड्स तोड़ रही है। काफ़ी समय से यही देखने को मिल रहा है कि bollywood की जगह साउथ की फिल्में सिनेमाघरों में धमाल मचा रही हैं। इतना ही नहीं, साउथ की सफल फिल्मों का रीमेक बनाने का ट्रेंड भी bollywood में काफ़ी लंबे समय से चल रहा है। इसे लेकर bollywood को अक्सर ट्रोल भी किया जाता है। अब साउथ की फिल्मों का रीमेक बनाने पर ही abhishek bachchan ने अपनी राय व्यक्त करी है। उन्होंने bollywood इंडस्ट्री का सपोर्ट करते हुए कहा है कि आइडियाज़ को एक्सचेंज करना दोनों तरफ से ही होता है। अभिषेक कहते हैं कि bollywood कंटेंट की कमी के कारण साउथ की फिल्मों का रीमेक नहीं करता है। उन्होंने आगे कहा कि क्या आप मुझे बता रहे हैं कि साउथ की हिंदी फिल्मों का रीमेक नहीं बना रहा? ये एक अनुचित सवाल है, क्योंकि आप जो भी कहते हैं उसका जवाब काफ़ी डिफेंसिव होता है। हम सभी भारतीय फिल्म इंडस्ट्री का हिस्सा हैं। हम अलग-अलग भाषाओं में काम कर सकते हैं, लेकिन हम एक ही इंडस्ट्री का हिस्सा हैं। हम सभी एक ही दर्शकों के लिए काम करते हैं। किसी भी फिल्म इंडस्ट्री को लेबल करना पूरी तरह से गलत है। हिंदी या किसी भी भाषा की फिल्मों का हमेशा रीमेक बनाया गया है। ये कोई नई घटना नहीं है। हर समय हमेशा कंटेंट का आदान प्रदान होता ही रहता था, इसमें कुछ भी गलत नहीं है। पुष्पा, RRR, KGF 2 जैसी साउथ की सफल फिल्मों के बारे में बात करते हुए अभिषेक ने कहा कि इन फिल्मों ने हिंदी में भी शानदार प्रदर्शन किया है। उन्होंने आगे कहा कि वर्तमान में ये फिल्में इतना अच्छा कर रही हैं, लेकिन उन्होंने हमेशा अच्छा किया है। हमारी फिल्मों ने साउथ में अच्छा प्रदर्शन किया, ये कोई नई घटना नहीं है। हम एक बड़े परिवार का हिस्सा हैं, तो कंटेंट का आदान प्रदान तो होना तय है। एक्सचेंज इसलिए नहीं होता है क्योंकि एक निश्चित इंडस्ट्री में विचारों की कमी होती है। ये एक ऐसा विकल्प है जिसे हर एक क्रिएटर चुनना चाहता है। वर्क फ्रंट की बात करें तो abhishek bachchan आखिरी बार dasvi में नजर आए थे। इस फिल्म को नेटफ्लिक्स और जियो सिनेमा पर 7 अप्रैल को रिलीज किया गया था। तुषार जलोटा के डायरेक्शन में बनी इस फिल्म में nimrat कौर और यामी गौतम भी लीड रोल में थे। abhishek bachchan अब जल्दी ही अपकमिंग फिल्म ट्रिपल एस सेवन में नजर आने वाले हैं। अब देखिए, abhishek bachchan को तो ओटीटी प्लेटफॉर्म के कारण एक नया जीवन मिल चुका है, इसीलिए आप देखेंगे कि अब उनके पास काम की भरमार है, जो कि एक समय पर काफ़ी खाली से पड़ते हुए दिखाई दे रहे थे। लेकिन हाँ, इन्होंने जो बात कंटेंट एक्सचेंज को लेकर कही है तो ये शब्द बहुत अच्छा है, लेकिन कॉपी चीज़ तो कॉपी ही रहेगी। तो भाई abhishek bachchan इस कथन के ऊपर आपको क्या कहना है comment में ज़रूर बताइएगा। मेरे स्टूडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।